अठारह की क्रांति के ठीक पाँच साल बाद यहाँ यहाँ पे पीर अली और उनके साथियों को फांसी दे दी गई है तो उसके पाँच साल के बाद ये रेलवे स्टेशन की बुनियाद डाली जाती है। और ये जो पटना सिटी, मेरा नाम है उमर अशरफ और आप देख रहे हैं Heritage Times. अभी हम पटना की सड़कों पे हैं। जैसा आपको पटना में पता है कि पटना का जो रेलवे स्टेशन है बहुत पुराना है। वैसे में पटना में दो तीन रेलवे स्टेशन है। पटना साहिब जो पहले बेगमपुर रेलवे स्टेशन कहलाता था, फिर पटना सिटी हुआ और आज के डेट में पटना साहिब है। इसके अलावा गुलजार बाग रेलवे स्टेशन है, इसके अलावा पटना जंक्शन है, पाटलिपुत्रा है, राजेंद्र नगर है और फिर आगे आप जाइएगा तो दानापुर, इस तरह के बहुत सारे रेलवे स्टेशन आपको मिलते हैं। लेकिन बहुत कम लोग हैं जिनको ये मालूम है कि पटना में एक रेलवे स्टेशन और है जिसका नाम है पटना घाट रेलवे स्टेशन। तो अभी हम आपको पटना घाट रेलवे स्टेशन ही दिखाने के लिए जा रहे हैं और इसमें हमारी कोशिश है कि हम आपको उस रेलवे स्टेशन की हिस्ट्री, उस रेलवे स्टेशन के बारे में मज़ीद बता सकें। तो आप हमारे साथ बने रहिए, हम दिखाते हैं आपको वो रेलवे स्टेशन। तो दोस्तों ये देखिए, ओहो, ये एक रेलवे ट्रैक है, यहाँ पे आप देख रहे हैं, और ये एक इस तरफ जा रहा है। ये पूरा जो इलाका है ये कहलाता है मारूफगंज। मारूफगंज में ये जो रेलवे स्टेशन यहाँ पे है वो कहलाता है पटना घाट रेलवे स्टेशन और इसकी बुनियाद 17 नवंबर अठारह में पड़ी थी। सत्रह सौ अठारह सौ बासठ को अगर आज के हिसाब से जोड़ा जाए तो तकरीबन साठ, एक सौ साठ साल पुराना ये रेलवे ट्रैक है यहाँ पे। तो अभी आप हमको देख रहे हैं ये जो एग्जैक्ट जगह है ये कहलाता है माल सलामी। यहाँ पे देखिए पुराना हिस्टोरिक बिल्डिंग है, काफ़ी साल पुराना है। ये पूरा रेलवे ट्रैक है, 160 साल पहले ये इनाग्रेशन हुआ है 17 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को। तो अभी उसी के ऊपर हम खड़े हैं। अब इस पे से रोड गुजर जाएगी, ये धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। तो मैं वही कोशिश कर रहा था कि आपको कुछ आखिरी दीदार करवा दूँ। एक ट्रैक है, इस पर एक ही ट्रेन आती और जाती थी। तो इसको कोशिश हुई थी वापस से प्रिजर्व करने की, लेकिन नाकामयाब रहा क्योंकि लोगों के पास विज़न की बहुत कमी है। अगर हमारे विज़न से देखें तो बहुत स्कोप था यहाँ पे। बहरहाल अब क्या किया जा सकता है। तो चलिए हम आपको और भी और चीज़ चीज़ें दिखाते हैं कि क्या क्या चीज़ है यहाँ पे। तो ये जो पीछे था वो पटना घाट स्टेशन, ये जाके आगे जुड़ जाएगा सिटी वगैरह में। तो आप मेरे सामने देख रहे हैं यहाँ पे पटना घाट रेलवे स्टेशन है। ये रेलवे स्टेशन आज के डेट में अबेंडेंड है। कुछ साल पहले जब यहाँ पे गुरु गोविंद सिंह की तीन सौ पचासवीं प्रकाश जयंती मनाई गई थी, तब ये कोशिश की गई थी कि इस रेलवे स्टेशन को वापस से रीस्टोर किया जाए, वापस से इस्टेब्लिश किया जाए। तेरह किलोमीटर लंबा इसका एक फासला है और ये जो रेलवे स्टेशन है इसकी खूबी ये है कि ये है पटना घाट, मतलब बगल में गंगा नदी है, एंड शहर एंड हो जाता है यहाँ से। तो जैसा हम लोगों को पता है आज से सौ साल पहले सड़क और ट्रेन का इस्तेमाल बहुत कम होता था। उस ज़माने में जिन चीज़ों का सफ़र के लिए हम इस्तेमाल करते थे वो सिर्फ़ और सिर्फ पानी था। तो पटना नदी के किनारे बसा हुआ एक बहुत ही कदीमी शहर है। तो ये जो पूरा इलाका है हमेशा से हिस्टोरिक इस वजह कर हुआ क्योंकि इसके आसपास में नदी है। तो अंग्रेज़ जब यहाँ पे आए तो उन्होंने मतलब रेलवे ट्रैक बिछाना शुरू किया। तो ज़्यादातर जो गुड्स है जो कलकत्ता जाएगा या दिल्ली जाएगा वो पानी के रास्ते जाता था, बनारस है इधर से भागलपुर होते हुए कलकत्ता। तो वैसे में पटना एक इंपॉर्टेंट प्लेस था, मरकज़ था अंग्रेज़ों के दौर में भी और मुग़ल के दौर में भी व्यापार का। तो उस ज़माने में पानी से व्यापार होता था। फिर अंग्रेज़ जब आए उन्होंने तो यहाँ पे तंबाकू की खेती शुरू की, नील की खेती शुरू की और अलग अलग चीज़ों की खेती शुरू की और वो सामान अपना दुनिया के अलग अलग हिस्सों में व्यापार की हैसियत से, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उनका काम ही था व्यापार करना। तो वैसे में ये घाट उनके लिए बहुत मायने रखता था, ये रेलवे स्टेशन। तो यहाँ पे नदी से सामान आया, ट्रेन पे आया, यहाँ से उठा के वो ले गए। या फिर आसपास का जो बाढ़ वाड़ का जो ता, टाल का इलाका है वहाँ पे होती है खेती। खेती किस चीज़ की होती है? दाल की। तो वहाँ से सामान आएगा, यहाँ पे रखाएगा और जो शिप है वहाँ पे लोड होगा, फिर वो इंग्लैंड जाएगा। तो ये एक पूरा माहौल था जो अंग्रेज़ करते थे। और ये जो रेलवे स्टेशन है, डॉक्यूमेंट बताता है कि 17 नवंबर अठारह सौ बासठ को ये रेलवे स्टेशन कायम हुआ है, यानी इसका इनाग्रेशन हुआ, फॉर्मल इनाग्रेशन, यानी अठारह की क्रांति के ठीक पाँच साल बाद यहाँ यहाँ पे पीर अली और उनके साथियों को फांसी दे दी गई है, तो उसके पाँच साल के बाद ये रेलवे स्टेशन की बुनियाद डाली जाती है। और ये जो पटना सिटी का इलाका है ये अठारह की क्रांति का बहुत बड़ा गढ़ था और इसके बाद अंग्रेज़ों ने यहाँ पे फिर अलग अलग तरह के जुल्म ढाए, बहुत सारे लोग मरे। उसके बाद यहाँ के लोगों को पोटने के लिए बेसिकली उन्होंने बहुत सारे काम भी किए कि लोगों का गुस्सा कम हो, और उसके बाद उन्होंने बिज़नेस को इनकरेज किया। तो उसी का एक जीता जागता नमूना है ये रेलवे स्टेशन। लेकिन चूँकि अब हमारे पास आज के दौर में ट्रांसपोर्ट का सिस्टम रोड के ज़रिए बहुत मजबूत हो गया है, हमारे पास फोर लेन एट लेन नाम के बहुत सारे रोड आ गए हैं, तो वैसे में रेलवे की ज़रूरत हमारे पास अब घट गई है। तो वैसे में ये जो पटना घाट रेलवे स्टेशन है वो अबेंडन्ड हो गया, अब इसका कोई यूज़ नहीं है, कोई इस्तेमाल नहीं। यहाँ पर लोग बता रहे थे कि ये जो रेल ट्रैक है अब ये हटेगा यहाँ पर से, और यहाँ पर से अब रोड निकल के पटना सिटी में जाएगी, यानी एक हेरिटेज धीरे धीरे फिर से ख़त्म होने वाला है। तो हमारी एक कोशिश थी कि आप लोगों के सामने एक चीज़ लाएं, एक चीज़ बताएं कि किस तरह से यहाँ पे एक जो विरासत थी वो धीरे धीरे अब ख़त्म हो रही है। अब सड़क से हम अपने बिज़नेस को बढ़ा रहे हैं। तो ये एक कोशिश हमारी थी कि हम आपको कुछ चीज़ें दिखा सकें, कुछ चीज़ें बता सकें। तो एक बार बार हमारे यहाँ विकास के नाम पर चीज़ों को ख़त्म किया जा रहा है, तो उसका एक जीता जागता नमूना ये भी है। और सरकार अगर चाहती तो इसको मिनी ट्रेन यहाँ ट्रैक बिछा के एक टूरिस्ट स्पॉट बनाया जा सकता था कि लोग यहाँ पे तफरी कर सकते थे, यहाँ दोनों जानी बहुत ज़मीन है, लेकिन अब वही है कि सरकार की मर्ज़ी कुछ भी कर लेती है। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे सब चीज़ बंद है, आसपास में लोग अपने ज़रूरत के हिसाब से इसे यूज़ करते हैं। बच्चे यहाँ पे साइकिल चलाते हैं, कुछ लोग अपना यहाँ पे कपड़ा पसार लेते हैं, कुछ लोग क्रिकेट खेल लेते हैं। तो ये अपने में एक हेरिटेज है। आज से 160 साल पहले ये जो आपका monument है, बेसिकली ये जो monument इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये हिस्ट्री का अब हमारा हिस्सा हो गया है। तो सरकार को, रेलवे डिपार्टमेंट को चाहिए कि इस इलाके को प्रिजर्व करें। ये नहीं कि पुरानी हर चीज़ों को तोड़ देते हैं, इसे भी तोड़ दें, वैसा नहीं करें, इसे प्रिजर्व करें। ये हमारे इतिहास का एक बहुत ही मजबूत स्तंभ है। पटना में पटना साहिब स्टेशन है, पटना जंक्शन स्टेशन है, वैसे में एक पटना घाट स्टेशन भी है। तो उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो दीजिए हमें इजाज़त। Heritage Times के माध्यम से हम आपके सामने इसी तरह के नायाब नायाब यूनिक यूनिक कंटेंट लाते रहेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।